लेटेस्ट खबरें पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, दबाइए इस घंटी के बटन को, पाएँ लेटेस्ट खबरें सबसे पहले।
बारिश से सरगुजा संभाग तरबतर, कुसमी में 24 घंटे में रिकार्ड दो सौ बीस मिमी गिरा पानी, रास्ते बंद। भास्कर संवाददाता अंबिकापुर कुसमी मैनपाट सावन से ठीक पहले मानसून ने बारिश की कसर पूरी कर दी है। कम दाब का क्षेत्र बनने से बुधवार की रात से लगी बारिश की झड़ी ने पूरे संभाग को तरबतर कर दिया है। नदी नलों में पानी उफान पर आने से संभाग के कई रास्ते बंद हो गए हैं। अंबिकापुर में 24 घंटे में 40 मिमी बारिश हुई है। महान नदी में बाढ़ जैसी स्थिति बनने से अंबिकापुर प्रतापपुर रोड बंद हो गया है। यहां रपट्टा से पानी बह रहा है। मैनपाट क्षेत्र के दूरस्थ गांव खड़गांव, भैंसा खाड़ मुख्यालय से कट गए हैं। बलरामपुर जिले के कुसमी इलाके में 24 घंटे में रिकार्ड दो सौ बीस मिमी पानी गिरा, जिससे सुबह गलफुल्ला नदी में पुल के ऊपर पानी बहने से करीब चार घंटे कुसमी जशपुर रोड बंद रहा। कुसमी के दूरस्थ गांवों का भी मुख्यालय से संपर्क टूट गया है। बारिश से निर्माणाधीन अंबिकापुर रायगढ़ रोड व अंबिकापुर बिलासपुर रोड में लोगों का चलना मुश्किल हो गया है। मौसम विभाग ने एक दिन पहले ही अलर्ट जारी किया था। असर गुरुवार को भी देखने को मिला। मैनपाट के दूरस्थ इलाके मुख्यालय से कटे। गलफुला नदी में पुल के ऊपर से बह रहा था पानी। ट्रैफिक ठप। बारिश का मीटर ब्लॉक। बारिश अंबिकापुर 40 मिमी, उदयपुर 35 सेमी, मैनपाट 70 मिमी, भैयाथान 60 मिमी, प्रतापपुर 72 मिमी, कुसमी 220 मिमी, बलरामपुर 42 मिमी, राजपुर 101 मिमी। मांड नदी में पुलिया के ऊपर से पानी बहने से राजापुर भैंसा खान रोड में आवागमन रहा बंद। मैनपाट इलाके में चलता खड़गांव व राजापुर भैंसा खाड़ की सड़क बंद। मैनपाट की पहाड़ी नदियों में पानी का बहाव तेज हो गया है। इससे चलता खड़गांव राजापुर भैंसा खाड़ रोड पर आवागमन बंद हो गया है। दोनों सड़क में मांड नदी आती है। नदी पर बनी पुलिया के ऊपर से पानी बह रहा है। गुरुवार की शाम तक पुलिया से पानी का स्तर नीचे नहीं आने से आवागमन शुरू नहीं हो पाया था। पुलिया की ऊंचाई काफी कम है। महान नदी में रपट्टा के ऊपर पानी। अंबिकापुर प्रतापपुर रोड बंद। बारिश के कारण महान नदी में जल स्तर बढ़ने से अंबिकापुर प्रतापपुर रोड पूरी तरह बंद हो गया। केरता के पास महानदी में रपट्टा के ऊपर से करीब तीन फीट पानी बह रहा है। यहाँ का पुल पिछले बारिश में बह गया था। इसके बाद से नया पुल अब तक नहीं बन पाया है। रपट्टा से गाड़ियों का आना जाना होता है। बारिश में रपट्टा पूरी तरह डूब गया। मप्र की ओर खिसक रहा सिस्टम। आज से मौसम साफ होने की उम्मीद। मौसम विज्ञान केंद्र अंबिकापुर के मेट्रोलॉजिस्ट एम भट्ट ने बताया कि कम दाब के क्षेत्र का केंद्र झारखंड व छत्तीसगढ़ के सीमावर्ती क्षेत्र में है। इसके प्रभाव से पूरे सरगुजा संभाग में बारिश हो रही है। यह सिस्टम धीरे धीरे मध्य प्रदेश की ऊपर खिसक रहा है। इससे शुक्रवार से मौसम के साफ होने की उम्मीद है। इस दौरान बारिश होते रहने की संभावना है। गलफुला नदी पुल के ऊपर दो फीट पानी बहता रहा। कुसमी की सभी नदियां में पानी उफान पर आ गया है। इसका सबसे ज्यादा असर गुलफुला नदी पर देखा गया।
बाढ़ जैसी स्थिति बनने से कुसमी जशपुर रोड सुबह लगभग चार घंटे बंद रहा। गलफला नदी में सुबह पुल के ऊपर से लगभग दो फीट ऊपर से पानी बह रहा था। पानी का स्तर 10 बजे के बाद नीचे जाने के बाद इस सड़क पर दोबारा आवागमन शुरू हुआ। इसी प्रकार दूरस्थ क्षेत्र के करौंधा रोड के किनारे का सोल्डर कई जगह कट जाने से सड़क खतरनाक हो गई है। पैर फिसला, महान नदी के तेज बहाव में ये सामने ही बह गई वृद्ध नदी की बाढ़ को देखने ग्रामीणों के साथ आई थी। भास्कर संवाददाता अंबिकापुर राजपुर महान नदी में पुल नहीं बनने का खामियाजा हर साल यहां के ग्रामीणों को उठाना पड़ता है। गुरुवार दोपहर नदी के तेज बहाव के बीच ग्रामीणों के साथ एक वृद्धा किनारे में एक खड़ी थी। इसी दौरान उसका पैर फिसला, वह देखते ही देखते पानी में बह गई। वहां खड़े ग्रामीण भी नदी के तेज बहाव को देख वृद्धा को बचाने का साहस नहीं जुटा पाए। पुलिस मौके पर गोताखोरा के साथ पहुंची, लेकिन पानी का बहाव देख उन्होंने भी तलाशी अभियान शुरू नहीं किया। शुक्रवार को वृद्ध को तलाशने का अभियान शुरू किया जाएगा। बलरामपुर जिले के राजपुर थाना अंतर्गत ग्राम पर सवार कला के बड़का पारा की साठ वर्षीय जोठनी पति मंगना रामगोंड गुरुवार दोपहर करीब 12 बजे बस्ती के अन्य ग्रामीणों के साथ गांव से गुजरी महान नदी में आए उफान को देखने गई थी। बारिश की वजह से नदी का जल स्तर काफी तेज था। वृद्धा नदी किनारे खड़ी थी। इसी दौरान उसका पैर फिसल गया और तेज बहाव की चपेट में आई और बह गई। ग्रामीणों ने इसकी सूचना परिजनों को दी। सूचना पर राजपुर टीआई अखिलेश सिंह दलबल के साथ मौके पर पहुंचे। लगातार बारिश व नदी के उफान पर होने की वजह से वृद्धा की तलाशी का काम शुरू नहीं किया। खराब पड़ी है सरकारी नाव। ग्राम धंधापुर में महान नदी को पार करने के लिए पिछले साल प्रशासन द्वारा नाव की व्यवस्था कराई गई थी। इससे लोगों को कुछ राहत मिली थी, लेकिन अधिकारियों द्वारा उसकी देखरेख पर ध्यान नहीं दिया गया और अब यह नदी किनारे खराब पड़ी है। गांव के राजू सिंह का कहना है कि नाव की मरम्मत करा दी गई होती तो लोगों को इसका फायदा मिलता। नदी के इस पार से दूसरी ओर ज्यादातर ग्रामीणों की खेती है और उन्हें बारिश के समय ही मजबूरी में इन नदी के उस ओर जाना पड़ता है। तीन साल से नए पुल की मांग। महान नदी पर बना पुल तीन साल पहले बारिश में टूट गया था। इसके बाद से नए पुल के निर्माण के लिए कोई पहल नहीं की जा रही है। इसकी वजह से परसवार कला, धंधापुर, लोधी डांड, रेवतपुर, शिवपुर, कुंदी, बदौली, दुपी चौरा, मरका डांड, मजगा, करसी व मकनपुर के ग्रामीण एवं विद्यार्थियों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। पुल नहीं होने से पिछले साल नाव के डूबने से दो लोगों की मौत हो गई थी। इसमें एक की लाश भी नहीं मिल पाई है।